सिविक्स में आज टॉपिक है राश्ट्रपती की विधाईवी शक्तियां बारत के राश्ट्रपती को बैदानेक शेत्र में भी अनेक शक्तियां प्राप्त हैं जो इस प्रकार हैं पहली राश्ट्रपती राजिसभा के लिए ऐसे बारा सदस्यों को वनुनीद कर सकता है जो साहित्य, कला, विध्यान या समासेवा के शेत्र में खुशल होते हैं सेकिंड राश्ट्रपती को संसत का दिवेशन बुलाने या उसको स्थगिंद करने का अधिकार होता है तीसरा, कोई भी विदेख राश्ट्रपती के हस्ताक्षर के बिनाम कानून का रूप नहीं ले सकता है चौथा, राश्ट्रपती के पास नयाय संबत्य शक्तियां भी होती हैं जैसे नयाय दिशों के निवुक्ति का अधिकार होता है और किसी भी देख राश्ट्रपती को गोश्चमा भी कर सकता है इसके अलावा राश्ट्रपती की विद्धिय शक्तियां भी होती हैं जैसे बजट प्रसत प्रस्तूत करने का अधिकार उसे होता है संख और राजों के बीच आयकर को बातने का अधिकार होता है किसी भी राज को यदिधन की आवश्यक्ता होती है उसे सुंकृत करने का अधिकार भी राष्टुपती को होता है राष्टुपती को विद्ध आयोग की नियुक्ती का अधिकार होता है इसके अलावा राष्टुपती की संकटकाली शक्तियां है संकट काल में जैसे युद्ध या युद्ध के आशंका होने पर, शर्शत्र के दो होने पर, या किसी भी राजी की सरकार कर जाने पर, या कोई भी प्राकर्टिक आफदा आने से आर्थिक व्यवस्ता व्यवल हो जाने से, राश्ट्रमदी को संकट, उस समय संकट काल में पर,